नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में, एक और नए आइडिया के साथ। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाला हूँ रावण, वो भी बड़ा सा कुछ इस तरीके का, और ये पूरा पेपर से बनाया है और पेपर ही मैं यूज़ करूँगा। इस मेथड से आप यार अगर इसका स्केल बढ़ाना चाहते हो या फिर छोटा बनाना चाहते हो तो वो सब भी कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल मेथड है। चलो तो फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने चार्ट पेपर को लेकर उसे इस तरीके से उसकी डंडी सी बना ली, और इस तरीके की यार दो बनानी है क्योंकि ये दो हमारी टांगे हैं रावण की। अब इसकी जो धोती है वो बनाने के लिए मैं एक और पेपर ले रहा हूँ और उसे कुछ इस तरीके से मोड़ दिया मैंने, ऊपर की साइड से चौड़ा और नीचे से वो सॉरी नीचे से चौड़ा और ऊपर से हल्का सा पतला। और गाइस डिज़ाइन हमारा एकदम बढ़िया लगेगा। मैं थोड़ा सा कार्टून स्टाइल में बना रहा हूँ। और इस रावण पे हमने कल कलर भी करा था लाइव, अगर आपने मिस कर दिया तो यार वो लाइव भी देख सकते हो, मेरी चैनल पे है। और यार इसके ऑलरेडी मैं तीन पार्ट डाल चुका हूँ। ये वाली जो वीडियो है ना, ये उन तीन पार्ट और प्लस जो मेरी लाइव थी उसका मिक्स करके पूरी एक वीडियो बना दी मैंने, ताकि यार आप इसी वीडियो को देख के अपना पूरा रावण बना सको। तो मैंने इस तरीके से अपनी रावण की जो धोती है ना उसका डिज़ाइन कुछ बना दिया था। ये दो चार्ट पेपर पूरे रेडी थे हमारे, ये ऐसे चिपकेंगे दोनों आपस में और हमारी धोती बनेगी, देख सकते हो। मैं थोड़ा सा जैसे कि मैंने बताया इसकी जो धोती का डिज़ाइन है वो राजा महाराजा वाला टाइप में रखना चाहता हूँ। सिंगल पीस में भी धोती कंप्लीट कर, कर सकते हैं हम। मैंने करी है इससे पहले, मैंने एक और छोटा रावण बनाया है उसमें, वो भी देख सकते हो चैनल पे है, तो देख लेना यार, जो जोन सा भी अच्छा लगे डिज़ाइन वो बना सकते हो। दोनों के मॉडल जो है ना वो बढ़ा के भी बना सकते हो, छोटे भी कर सकते हो अपने हिसाब से यार, जैसा भी आपको सही लगे। तो अब मैंने जो है ना इन दोनों को चिपकाने के लिए एक पेपर को ऐसे रोल करके उसकी डंडी सी बना के उसे बीच में चिपका दिया। पहले तो उसे चिपकाया और उसके बाद उसके ऊपर से जो हमारा दूसरा वाला डिज़ाइन था उसे चिपका दिया। और गाइस यार डिटेल में देखनी है अगर आपको तो बाकी के जो मैंने इसके तीन पार्ट अलग अलग डाले हैं वो देख सकते हो, उसमें मैंने कुछ और अच्छे से बताया है। तो हमारी ये धोती कुछ ऐसी लगेगी। बाकी ये पार्ट देख के भी आपका काम चल सकता है अगर आपके अंदर इच्छा शक्ति है बनाने की और थोड़ा गाइस एक्सपीरियंस है तो, तो ये पार्ट देख लो। और बाकी यार एंटरटेनमेंट के लिए और थोड़ा बहुत इसमें भी काफ़ी कुछ है, मैंने अधिकतर चीज़ें कोशिश करी है कि इसमें कवर कर दूँ। तो अब इसके नीचे की साइड से ताकि अपना शेप ना बिगाड़े ना, मैंने एक कार्डबोर्ड काट के और उसे ऐसे करके फिट कर लिया ताकि वो अपना शेप में बना रहे। और फिर उसे जब मुझे लगा कि सब कुछ सही है तो फिर मैंने उसे सुपर ग्लू से चिपका दिया पहले तो, और फिर उसके बाद थोड़ी सी ग्लू गन लगा के चिपका दिया। अब इसमें हम टांगे लगाएंगे नीचे की साइड में, टांगों के लिए सुराख करना पड़ेगा। तो मैंने इस तरीके से देख सकते हो दोनों में इस तरीके से एक एक का छेद कर दिया और उसमें से जो मैंने पीले कलर की डंडी बनाई थी इसे फिट करके चिपकाना है। चिपकाने से पहले यार ऊपर की साइड से वो थोड़ा सा एक पतला हो रहा था तो मैंने पहले काट दिया और लंबाई भी ज़्यादा हो रही थी इसकी। और गाइस यार बताओ इसमें पटाखे भरे हैं क्या नहीं? वैसे मैंने इसमें पटाखे भरे हैं बहुत सारे, एक हज़ार लड़ी की ये समझ लो पूरी लग गई इसमें, एक हज़ार बमों की जो बिजली बम की लड़ी आती है। बाकी ज़्यादा तगड़े मैंने पटाखे नहीं भरे, अपने अपने हिसाब से भर सकते हो, तगड़े भरने हैं घड़ा फोड़ या फिर कोई सुतली बम तो वे भी डाल सकते हो। तो मैंने टांग कुछ इस तरीके से अपनी कंप्लीट कर ली थी। अब मैंने इसलिए नहीं भरे ज़्यादा बड़े पटाखे क्योंकि मैं अपने घर में ही चलाऊँगा इसे, या तो फिर ज़्यादा से ज़्यादा सड़क पर चला सकता हूँ। तो सड़क पे यार सड़क चलती रहे तो ज़्यादा तगड़े पटाखे लगा दिए तो गाइस आने जाने वालों को भी दिक्कत हो सकती है बाई चांस। इस वजह से मैंने इतने लगे, लगाए कि जो मुझसे हैंडल हो जाए। मैं अगर कुछ भी उनसे जो है नहीं हो हादसा वगैरह तो अपनी सेफ्टी के हिसाब से लगाना जैसे भी आपको पसंद हो। तो अब ये मेरी टांगे जो है ना बन चुकी थी। अब लगाने हैं इसमें पटाखे। अब पटाखे भरने के लिए ऊपर की साइड से मैंने इसमें छेद खोल दिया था। पहले तो ये डायरेक्ट जा नहीं रहे थे तो फिर मेरा दिमाग ख़राब हो गया यार क्या करूँ। तो फिर मैंने इसके पीछे की साइड से कट लगा के और उसमें पटाखे भरे, ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से पीछे से कट। और ये कट बाद में जो है ना कवर भी कर दिया था, तो कोई दिक्कत नहीं है, चाहे तो इस तरीके से भी पटाखे भर सकते हो। और मैंने एक लड़ी जो आती है ना बड़ी वाली उसे काट के कर दिया था और दो तीन छोटी मोटी जैसे कि ये मेहताब और फूलझड़ी भी डाल दी। और क्या डाल सकता था मैं इसमें, अनार डाल सकता था, लेकिन अनार मैंने नहीं डाला। और और क्या डाल सकते थे इसमें, बहुत सारी चीज़ यार, जैसे जो से पटाखे आते हों अच्छे से सब डाल लेना। चलो अब इसे जो है इसे खड़े करने के लिए इसकी जुत्ती वगैरह बनाते हैं। और उससे पहले यार इसमें डंडी भर दो ताकि वो अच्छे से जले, या तो फिर इसमें न्यूज़पेपर भर दो। मैंने जो है ना न्यूज़पेपर की ऐसी छोटी छोटी डंडी बना के वो भर दी थी। और इस तरीके से अपना रावण मस्त हो गया था पूरा, अंदर पटाखे वटाखे सब भरे गए अच्छे से। और जलने के लिए मैंने इसमें डंडी भी भर दी न्यूज़पेपर की। अब इसे खड़ा करने के लिए इसकी जुत्ती बनाते हैं। जुत्ती के लिए मैंने कार्डबोर्ड से इसकी जुत्ती जुत्ती बनानी बहुत आसान है। मैंने यार ये वाला डिज़ाइन जो है सोच लिया। अब इसी तरीके से मैं अपने रावण की अधिकतर जुत्ती बनाता हूँ। जो मेरा दूसरा रावण है छोटा वाला ग्रीन कलर का, उसकी भी मैंने जुत्ती इसी मेथड से बनाई है। और इससे यार एकदम खड़ा भी हो जा रावण, वरना रावण को खड़ा करने में दिक्कत तो होती है। और टांग मुझे थोड़ी सी पतली लग रही थी तो मैंने टांग को थोड़ा सा मोटा कर दिया। और गाइस अगर आपको वो वाले रावण की वीडियो देखनी है मेरे दूसरे वाले, तो वो आपको चैनल पे नहीं तो आई बटन में एंड स्क्रीन में मिल जाएगी। लोगों पे क्लिक करो चैनल के और देख सकते हो। वो भी यार एकदम मस्त रावण है, देख सकते हो जो पीछे रखा है वो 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 वाला रावण की बात कर रहा हूँ मैं, उसे मैंने मेघनाथ नाम दिया है। अब हमारा ये वाला रावण तो बड़ा वाला है, तो ये वाला एकदम अच्छे से खड़ा हो रहा है पूरा एकदम। और मैंने इसकी जो है ना जुत्ती के ऊपर ये आइसक्रीम स्टिक लगा दी ताकि वो जो है ना मुड़े ना कार्डबोर्ड, क्योंकि मैं मुड़ जाता है वो। और हमारा रावण एकदम अपने ही पैरों पे बिना कोई सहारे के खड़ा हो रहा था यहाँ तक एकदम सही से। अभी वो जो है ना साइड एंगल इसका थोड़ा सा पतला लग रहा था मुझे, तो इस वजह से मैंने इसके पीछे एक और न्यूज़पेपर लगा के जो है इसे थोड़ा सा मोटा करा। तो ये देख लेना यार, ये लगाने की ना ज़रूरत ना ही पड़े तो सही है। और उसके बाद इसे अच्छे से ताकि इसके ऊपर कलर वगैरह हो जाए, मैंने इसके ऊपर वाइट चार्ट पेपर जो आता है उसके छोटे छोटे टुकड़े करके और उसे सीधा फेविकोल से चिपका दिया। कोई मिक्सचर नहीं बनाया था पानी वानी का, बस फेविकोल ही लगा लगा के जो है ना उससे चिपका दिया, क्योंकि अच्छे से चिपक जाता। और न्यूज़ और जो ये जो मैं चार्ट पेपर लगा रहा हूँ, टुकड़े चार्ट पेपर के, और ये थोड़ा सा मोटा भी रहता है। तो इसे चिपकाने के लिए तो यार अच्छा ग्लू चाहिए, बढ़िया चिपकन वाला। तो इसलिए मैंने डायरेक्ट ही फेविकोल लगा के और पूरे पे पेपर वर, पेपर लगा के कुछ इस तरीके से कर लिया था। अब ठीक रहेगा वो, कलर वगैरह आसानी से हो जाएगा। बाकी अगर आप कलर पेपर यूज़ करोगे तो वो भी यूज़ कर सकते हो, कलर पेपर थोड़ा जल्दी हो जाएगा और उसमें कलरिंग की भी झंझट नहीं रहती। कलर पेपर यूज़ करके ही मैंने रावण बनाया था एक पिछले साल बड़ा वाला। कलर पेपर नहीं, मैंने उसमें गिफ्ट वाली पन्नी करी थी, वो भी सही बना था, वैसा मेथड भी एकदम बढ़िया है। और अब इसकी जुत्ती को थोड़ा सा भारी करने के लिए मैंने इसमें वजन चिपका दिया किले का और फिर जुत्ती को कवर अप कर देना है, देख सकते हो ऐसा पेपर से। और अपनी जुत्ती भाई साहब एकदम ऐसी लगे हैं जैसे कि रहती हैं। और अब इसमें और जो डिटेलिंग होती है, जैसे कि ये धोती हमारी बनी थी रावण की, इसमें डिटेलिंग के लिए मैंने इसके पीछे से एक इस तरीके से पेपर लगा के उसे चिपका के और अपने अपने डिज़ाइन बना लेना है यार। जैसा भी डिज़ाइन पसंद आए वैसा कर सकते हो। अगर मेरा वाला पसंद आ रहा है तो मेरा वाला बना सकते हो, और अगर कोई कुछ आपके दिमाग में अपना आइडिया आ रहा है तो वो यार मेरे साथ भी शेयर करो कमेंट बॉक्स में, ताकि मैं उसे नोटिस करूँ। और यार अगले आने वाले वीडियोस में जब भी हम बनाएंगे रावण अगले साल को या कभी भी, तो मैं उन्हें भी बना के देख सकता हूँ। और बाकी आप तो ट्राई करो ही जो भी आपका आइडिया हो वो सब। चलो अब इसे ऊपर से भी जो है ना, ये जो मैंने डिज़ाइन बनाया है इसकी धोती में, इस इसे भी ताकि अपना शेप मेंटेन करो रहे, कार्डबोर्ड का एक पीस काट के और इसे इसमें चिपका दे। और यार कार्डबोर्ड भी पेपर में ही आता है कि नहीं, पेपर ही बोलते हैं, हार्ड रहता थोड़ा सा। तो ओवरऑल यार ज़्यादातर मेकिंग इसकी मेरी पेपर से और कार्डबोर्ड से ही हुई है। मैंने इसमें स्टिक वगैरह का यूज़ नहीं करा, चाहे तो बैम्बू से भी बनते हैं रावण, ज़्यादातर यार स्टिकों से ही बनते हैं। मुझे कमेंट भी आते कि भाई स्टिक का यूज़ करो, तो यार वो मैंने नहीं करा क्योंकि मैं इस तरीके से ही रावण बनाता हूँ अभी तो फ़िलहाल। स्टिक वाला मैंने अभी तक ट्राई भी नहीं करा। जल्दी यार सोचूं सोच रहा हूँ अगले साल को एक स्टिक से ही बनाऊँ रावण, बैम्बू का यूज़ करके, देखते हैं बनता है कि नहीं। अगर बनाना है यार डंडियों का यूज़ करके बनाना है लकड़ी की, तो बताओ कमेंट करो। अगर आप लोग कमेंट करोगे तो ज़रूर हम एक रावण डंडी का बना देंगे अगले साल को, क्योंकि अब तो दो तीन दिन बचे बस दशहरा आने में। तो देख सकते हो हमारे रावण की टांगें कंप्लीट हो चुकी थी इस तरीके से, मैंने उसमें और भी डिटेलिंग वगैरह कर दी। और बताओ कैसी लग रही हैं डिज़ाइन, मुझे एकदम बढ़िया लग रहा था, जैसा मैं चाह रहा था ना वैसा आ गया है। और कलर कर, और बाकी तो यार कलर करके पता चलेगा। अब इसके ऊपर का हिस्सा बनाते हैं। चलो ऊपर का हिस्सा बनाने के लिए मैंने कार्डबोर्ड का पीस काट दिया, कुछ ऐसा इसे यूज़ करूँगा। और एकदम अच्छे से अपना रावण जो है ना खड़ा वगैरह हो रहा था, देख सकते हो मैंने टांगों को फिर साइड में रख दिया कि चलो टांगों को साइड में रखते हैं, ऊपर का हिस्सा अलग पीस में बनाएंगे, बाद में इन्हें जोड़ जाड़ के पूरा रावण कंप्लीट करेंगे। तो अब ये जो कार्डबोर्ड का पीस मैंने काटा था जो कि हमारा फिट हो रहा था हमारी रावण की जो धोती वाली टांग है उसमें, उसे लिख के और उसे इस तरीके से मोड़ के चिपका दिया। और मुझे कमेंट आ रहे थे कि भाई सिक्स पैक्स वाला रावण बनाओ, तो ये सिक्स पैक वाला रावण बनाने की कोशिश कर रहा था मैं, लेकिन इसके फोर ही पैक बन पाए थे, क्योंकि इसके जो दो पैक थे ना वो ढक गए थे इसके कपड़ों में, ऐसा समझ लो, क्योंकि फिर अच्छे नहीं लगते। तो अब ये मैंने ऐसा डिज़ाइन बना के और ऊपर की साइड में एक और पेपर को इस तरीके से मोड़ा ताकि नीचे से थोड़ा सा पतला रहे और ऊपर से चौड़ा, और फिर उसे काट दिया। देख, देख सकते हो ऐसे, क्योंकि सिन्ना जो है ना ऊपर की साइड से वी शेप का रहता है कुछ कुछ वैसी। बाकी आप वीडियो में देख के बना सकते हो यार, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है और आसान भी नहीं कहूँगा। चलो तो फिर अब इसके ऊपर ही मैंने कार्डबोर्ड लगा दिया ताकि वो अपनी शेप को मेंटेन रखो रहे, और, और उसमें एक छेद कर दिया जिससे हम इसकी गर्दन लगाएंगे और उस पर सर। अब ये हमारा डिज़ाइन कुछ ऐसा सा बन रहा था ओवरऑल। बाकी यार लगा लगा के मैं देख रहा था कि सब कुछ ठीक ठाक बैठ रहा है कि नहीं, क्योंकि बाद में यार जोड़ के ही तो हमारा इन सबको रावण बनेगा। चलो अब इसके हाथ बनाते हैं और बाकी सब चीज़ें कंधे वगैरह। कंधे के लिए मैंने एक पेपर काट के उसे भी इस तरीके से चिपकाया जैसे कंधे का शेप रहता है थोड़ा सा एंगल में, और एकदम बढ़िया लग रहे थे यार। जो भी कुछ दिक्कत हो रही है बाकी मैं टेप वगैरह से कर रहा हूँ हाथों हाथ, और मैं पूरा का पूरा रावण फ्री हैंड बना रहा हूँ, जैसा भी जहाँ को बनेगा ना, जहाँ से अच्छा लग रहा है बस वहीं पे अपना सही है। अब इसका जो सिन्ना है उसे बनाने के लिए मैंने एक कार्डबोर्ड का पीस लिख के उसे इस तरीके से काट दिया डिज़ाइन में, और फिर उस पर ग्लू गन लगा के उसे चिपका दिया सामने की तरफ। तो ये हमारा सिन्ना बन गया था। और जो इसके ऐप्स थे, जो कि फोर ऐप हैं, उन सबको मैंने छोटे छोटे कार्डबोर्ड के पीस को बिस्कुट जैसा शेप काट के वे चिपका दिया। देख सकते हो कुछ इस तरीके का अपना रावण लग रहा था, जो कि अभी तक कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसका बनाएंगे सिर वाला हिस्सा और बाकी के जो हाथ वगैरह हैं वो सब करके इसे कंप्लीट करेंगे। चलो फिर वो करते हैं। और रही बात यार पटाखों की, तो पटाखे अभी नहीं भरे क्योंकि अभी तो इसमें काफ़ी काम बाकी है, जैसे कलर वगैरह का। जब वो सब कर लेंगे तब इसमें पटाखे भरेंगे। अभी इसके हाथ बना देते हैं। हाथ बनाने के लिए मैंने पेपर को इस तरीके से मोड़ के, और यार आप चाहते हो तो हर हर एक चीज़ में इसमें पटाखे भर सकते हो। जैसे पेपर अंदर से पूरे खाली हैं, इसमें पटाखे भर ले सकते हैं। और ये रावण तो है ही खाली, ज़्यादातर पटाखे ही भरे जाएंगे इसमें। तो देख लेना अपने अपने हिसाब से भर लियो। मैंने तो इसके टांगों में तो डाल दिए पटाखे, थोड़े से इसके शरीर में और डाल दूँगा बस, ज़्यादा नहीं, बस अपने हिसाब से जितना मुझे सही लग रहा है। तो अब अब मैंने अपने जो है पेपर को मोड़ मोड़ के इस तरीके से हाथ भी बना लिया। और हाथ के जो शोल्डर वाला हिस्सा था ना, ये थोड़ा सा एंगल में लगाना ताकि हाथ थोड़े से बाहर को निकलते हुए बने। इससे क्या होगा, रावण का लुक थोड़ा सा एग्रेसिव वाला आएगा कि रावण भाई गुस्से में खड़ा है, एकदम युद्ध के लिए तैयार, ऐसा कुछ कुछ। तो देख सकते हो मैंने ऐसे ही चिपका दिया। और जो ये इसका ऊपर का हिस्सा था उसमें साइड में होल करके और उसे उसमें डाल दिया ऐसे। अभी मैं इसे फिट करके दिखाता हूँ कैसा लग रहा है। ये कुछ इस तरीके का लग रहा था, जैसे मैं बोला था नहीं कि कंधे की साइड से बाहर की तरफ को जाने चाहिए हाथ, बिल्कुल वैसे ही लग रहे थे। जब सब कुछ सही लगा तो मैंने फिर उसे ग्लूगन से चिपका दिया और ये कुछ हमारा शरीर ऐसा बन रहा था। अब इसकी गर्दन वगैरह चिपका दी। गर्दन के बाद बनाएंगे इसका सिर। सिर के लिए यार बस एक पेपर को इस तरीके से रोल बना लो, बस वो जो रोल है ना वो सिर का साइज का सही से बन जाना चाहिए, ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। और उसके बाद इसकी गर्दन भी पतली लग रही थी और इसमें जो ये मैंने कंधे बनाए थे ना, इसमें पेपर भी सही से नहीं हो रहा था, तो वो सब मैंने फिनिशिंग करके इसकी टेप वेप से थोड़ी सी अच्छे से, ताकि जब कलर करें तो सब हाइड हो जाएगी और बढ़िया से लगे, वो सब कर दी। और उसके बाद इसकी गर्दन, इसका जो सर था, सॉरी सर के ऊपर मैंने बनाई ठोडी। ठोडी के लो बस ठोडी का शेप काट दिया और बन गई ठोडी। और देख सकते हो कुछ हमारा रावण का सर ऐसा फिट हो रहा था, मतलब ज़्यादा बड़ा भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा छोटा भी नहीं होना चाहिए, सही लग रहा सही सही लगना चाहिए। दूर से देख लियो जैसे मैंने देख लिया था। अब इसके ऊपर टिश्यू पेपर लगा दिया मैंने, जहाँ पे कार्डबोर्ड था ना, ये पीस अलग अलग लग रहे थे इसके जो ऐप्स बनाए हमने कि अलग ही चिपक रहे हैं कार्डबोर्ड के तो ताकि ये ब्लेंड हो जाए शरीर से मैंने इसके ऊपर टिश्यू पेपर लगा दिया। और इसके जो हाथ हैं पंजे, वो मुझे ऐसे मुट्ठी बंद करे हुए बनाने पेपर को ऐसे काट के मैंने कुछ इस तरीके से बना दिए थे हुए। यार ये सबसे ईजी तरीका है अपने हाथ के पंजों को बनाने का, इसमें तलवार फिट कर दोगे ना तो एकदम बढ़िया लगता है, ऐसा लगता है पकड़ रखी हो। या तो फिर गाइस बहुत बेकार बनते हैं, या तो फिर बहुत मेहनत करके अच्छे बन सकते हैं इससे। तो देख लो ये मीडियम वाला मार्क मैंने अपना लिया। अब इसके जो चेहरे पे है ना, वो और डिटेलिंग करते हैं, जैसे मुच्छे वगैरह और नाक को नाक को थोड़ा थ्री डी इफेक्ट। तो मूछ को मैंने थोड़ा नीचे की साइड में झुका हुआ, लेकिन मोटी मोटी बढ़िया मूछ बनाई है बड़ी बड़ी, और नाक को ऊपर को ऐसे पेपर मोड़ के चिपका दिया। और आईब्रोज वगैरह कार्डबोर्ड की, ज़्यादा थ्री डी नहीं बना रहा मैं, थोड़ा थोड़ी एलिमेंट ऐड कर रहा हूँ ताकि गाइस फेस अच्छा लगे। बिल्कुल टू डी में ही कलर कलर कर दूंगा तो इतना अच्छा नहीं लगने का। अब इसका मुकुट बनाने के लिए भी मैंने एक पेपर को इस तरीके से मोड़ दिया, थोड़ा सा उसमें भी थ्री डी इफेक्ट डालने के लिए मैंने उसमें कुछ कुछ कट बना दिए ताकि ये कुछ इस तरीके का लगे। शुरू में तो ऐसा लग रहा था जैसे कि बावर्ची का जो वो रहता नहीं ऊपर का सिर का शेफ़ का, वैसा कुछ कुछ, लेकिन बाद में मैंने इस पर जब डिटेलिंग कर दी, सींग विंग लगा दी इसके, तो बढ़िया हो गया था एकदम। अब इसके जो दस्तर हैं बाकी के दस्तर को मैंने पेंसिल से बना के और कुछ इस तरीके से एक डंडी के ऊपर चिपका दिया, और चिपकाने के बाद ये कुछ हमारे दस्तर ऐसे लग रहे थे एकदम बढ़िया। और दस्तरों को जो है ना मैंने मेन वाले सर से थोड़ा छोटा बनाया, तो चार एक तरफ चिपका दिए मैंने डंडी पे और दूसरी सर तरफ पांच चिपका दिए। और इस तरीके से सारे सिरों को चिपकाने के बाद अपना जो मेन सिर है पूरा दस सिर के साथ रेडी होगा। तो पूरे दस सिर लगेंगे तभी तो ये रावण लगेगा, वैसे बिना दस सिर के भी रावण लग सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वे निकल के नहीं आए अभी, जब गुस्सा आएगा तभी निकल आएंगे। अब ये कुछ ऐसे फिट होंगे। चलो फिर अब हमारा रावण ऑलमोस्ट रेडी था। अब इसमें थोड़ी बहुत छोटी मोटी डिटेल कर देते हैं, जैसे इसका मैंने कंधे पे ये थोड़ा सा आर्मर टाइप के शोल्डर चिपका दिए और इसका हार वगैरह और इसकी ये बेल्ट, इससे बेल्ट से क्या होगा, ये जॉइंट जो है ना जो बन रहा था हमारा शरीर का और टांगों के बीच में, ये भी छिप गया और ये हार लगा दिया ताकि थोड़े बहुत आभूषण तो दिखने चाहिए। एकदम गरीब नहीं है यार अपना रावण के पास गाइस पूरी सोने की लंका थी। तो चलो अब ये सब होने के बाद अब मैंने इसे फिर से अलग करके इस पर करते हैं कलर। और ये यार कलर मैंने लाइव स्ट्रीम में करा था गाइस साढ़े चार घंटे में एकदम आराम से, तो वो लाइव स्ट्रीम भी देख सकते हो आप अगर आपने नहीं देखी तो। उसमें क्वेश्चन आंसर हो रहे थे मस्त यार, मज़ा आ रहा था। तो और भी कर दे करूँगा मैं लाइव स्ट्रीम, अगर आपको वो वाली पसंद आई थी तो आपने देखी है तो कमेंट कर दो यस। और रावण वाली वीडियोस हमारी बस अब एंड होने को है, बारह तारीख का दशहरा है, उसके बाद और वीडियोस बनाएंगे। और कुछ आइडिया हो तो वो कमेंट में लिख लिखते रहे करो, आइडिया वगैरह हो या फिर गाइस कोई सजेशन हो। चलो तो अब इसमें पेंट कर देते हैं और फिर पटाखे भी जब मैंने इसमें पेंट कर दिया ना उसके बाद मैंने इसमें पटाखे डाल दिए थे और रावण का जो शरीर है उस पर स्किन कलर ही कर दिया, थोड़ा सा डार्क स्किन कलर करा है एकदम गोरा वाला नहीं करा। और जो मुकुट वगैरह था उस पर पीला वूला करके और इसकी जो मुच्छे वगैरह थी उन सबको डिटेल को कर दिया अच्छे से यार। इसके दांत सफ़ेद बना दिए और ऐसा लग रहा है यार जैसे हंसता हुआ रहता नहीं रावण, जो उसकी हंसी है वही तो मेन है। वैसे मैं भी थोड़ी सी हंसी हंस लेता हूँ रावण जैसी, हंस के दिखाऊँ। <laughs> कैसी लगी बताओ यार। और इसके हाथ में मैंने एक तलवार भी पकड़ा दी और इस तरीके से कलर वगैरह करके। और ऊपर वाले हिस्से में यार मैंने पटाखे भर दिए थे, अगर वीडियो में नहीं देखी दिखाए तो सॉरी, पर मैंने ऊपर पटाखे भर सकते हो, पूरा खाली पड़ा है। इस तरीके से गाइस अपना रावण पूरा कंप्लीट हो चुका है और मैंने इसमें ऊपर की साइड में पटाखे भर दिए थे, पूरी जगह है यार, भर सकते हो। और कैसा लग रहा है बताओ। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। कुछ आइडिया हो तो वो कमेंट में लिख देना। तब तक के लिए बाय, नमस्ते।